Welcome to my channel Tanu veg kitchen. Tanu kitchen में आज शेयर कर रहे हैं गुजिया के अंदर मावा की स्टफिंग कैसे तैयार की जाए। तो इसके लिए हमने लिया है एक कढ़ाई जिसको गर्म करने रख दिया है, उसमें आधा किलो मावा डाल दिया है। ये मावा फुल फैट क्रीम मावा है।
एक चम्मच से चलाते हुए मावा को धीमी आँच पर भूनना है। अगर आपके मावा में कुछ घी है तो उसको अलग कर लेना है। कुछ देर में ये मावा गर्म होकर घी छोड़ने लगेगा। अब इस घी को चम्मच से दबाकर अलग कर लेना है। पाँच से सात मिनट में ये मावा भुन जाएगा और इसका रंग बदल जाएगा, गुलाबी रंग का हो जाएगा। ध्यान रहे, अगर आपका मावा अच्छे से भुना हुआ है तो गुजिया में ये आठ से पंद्रह दिन तक ख़राब नहीं होगा। इसलिए मावा को धीमी गैस करके भूनना ज़रूरी है। जब ये कलर बदल देगा तब ये मावा भूनकर अच्छे से तैयार हो जाएगा। इस तरह भुने हुए मावा का टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। फ्लेम ऑफ करके इसको अलग करेंगे और ठंडा होने के लिए रखेंगे। तब तक हम अपने कुछ ड्राई फ्रूट्स काट कर रख लेते हैं, जिनमें हमने लिए हैं कुछ काजू, बादाम, चिरौंजी, किशमिश और पिस्ते। इन सबको हमने छोटे टुकड़ों में काट कर रख लेना है। जब मावा पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा तब उसमें हम पिसी हुई चीनी मिलाएंगे, जो हमने पहले से पीस कर रखी हुई है। पिसी हुई चीनी का ही इस्तेमाल करें। ध्यान रहे, अगर आपका मावा ठंडा नहीं हुआ है तो चीनी पानी छोड़ देगी और स्टफिंग गीली हो जाएगी, इसलिए पूरा ठंडा होने पर ही मावा में चीनी मिलाएं। एक चम्मच से चीनी और मावा दोनों को अच्छे से मिक्स करें। यहाँ मैंने आधा किलो मावा में 250 ग्राम चीनी डाली है। आप अपनी इच्छा अनुसार इसे बढ़ा भी सकते हैं और कम भी कर सकते हैं। चीनी और मावा अच्छे से मिल गए हैं। अब इसमें हमने कुछ भुनी हुई सूजी मिलानी है, जिसके कारण ये जो भी मॉइस्चर होगा मावा में सूजी एब्जॉर्ब कर लेगी। सूजी हमने आधा कप लिया है। आधा कप नारियल का बुरादा डाल दिया है। ये मार्केट में आसानी से मिल जाता है या घर पर भी बनाया जा सकता है। आधा चम्मच इलायची पाउडर है, चार पांच इलायची हमने पीस कर रख ली थी। कुछ कटे हुए पिस्ते, बादाम, काजू, किशमिश, चिरौंजी सभी को मिला दिया है और एक चम्मच से अच्छे से मिक्स करेंगे। ये स्टफिंग बनकर तैयार हो गई है। अब इसे गुजिया में भरा जा सकता है। तो गुजिया बनाने से पहले ये तैयारी कर लेना आवश्यक होता है। तो आप भी कर लीजिए गुजिया बनाने की तैयारी और बताइए कैसी लगी मेरी रेसिपी। अगर अच्छी लगी तो लाइक, शेयर, कमेंट्स करना न भूलिए। अगर मेरी किचन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। बेल आइकन को दबाइए जिससे कि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। एक और नई रेसिपी देखने के लिए देखते रहिए Tanu veg kitchen. Thanks for watching.